हेलो my dear friends, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आप सभी के favourite YouTube channel exam updates में। आज हम बात करेंगे आपके यूपी पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2022 के काउंसलिंग के टाइम जो कॉलेज अलॉट होगा कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। एक एक डॉक्यूमेंट की बात करेंगे और साथ में बात करेंगे कि आपके जो काउंसलिंग के टाइम जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, जो डॉक्यूमेंट है कहाँ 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 से बनेगा, पूरा डिटेल में बात करेंगे। इसलिए वीडियो को अभी तक आप लोगों ने देखा नहीं है तो पूरा देख लीजिएगा लास्ट तक, और वीडियो को जरूर लाइक करके फ्रेंड, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करिए ताकि उनको भी पता चले क्या क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है। ठीक है फ्रेंड्स, और अपने फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करिएगा और एक कमेंट कर दीजिएगा। अगर कोई कमेंट हो तो कमेंट कर सकते हैं। और साथ में आप लोगों के लिए हेल्प के लिए मैंने अपना इंस्टाग्राम आईडी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया, वहां से डायरेक्ट जाके हमको फॉलो कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम डीएम कर सकते हैं। और साथ में whatsapp group जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी कोई भी कोई भी अपडेट होगा, कोई भी छोटी छोटी न्यूज होगी और कोई कंफ्यूजन होगा तो आप हमें हमारे whatsapp group से ज्वाइन हो सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और जिन लोगों को बच्चे मेरे मुझसे काउंसलिंग कराना है, क्योंकि काफ़ी बच्चों को नहीं पता काउंसलिंग कैसे करना, चूज कैसे करना, तो आप हमसे भी काउंसलिंग करा सकते हैं, और भी बहुत मात्र और बहुत ही कम फीस में एक्स्ट्रा फीस देके, ठीक है, बहुत थोड़ा बहुत फीस एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, लेकिन आपके जो कॉलेज के चांसेस होंगे वो बढ़ जाएंगे मिलने, क्योंकि दोस्तों पता हम लोगों का एक्सपीरियंस है पिछले चार साल का कि हम लोग कॉलेज बहुत ही बेहतरीन तरीके से चूज करते हैं। ठीक है, तो अगर आपको काउंसलिंग कराना तो मेरा व्हाट्सएप नंबर है triple eight seven four four six four eight nine. ठीक है, मेरा व्हाट्सएप नंबर है triple eight seven four four six four four eight nine. यहाँ पर हमको व्हाट्सएप कर सकते हैं काउंसलिंग, काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी आपको अगर हमसे एक्सपर्ट अगर काउंसलिंग कराना है ताकि आपको सीट मिले। ठीक है, अगर फालतू भैया मैसेज करना हो तो मत करिए, क्योंकि हम बहुत बिजी इंसान हैं, क्योंकि रोज 200-300 बच्चों का रिप्लाई देना बहुत मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, आप मेरी टीम आपको रिप्लाई दे देगी, या तो डीएम कर दीजिएगा हमको इंस्टा पे। ठीक है, कोई और कंफ्यूजन। चलिए बात करते हैं डॉक्यूमेंट की। तो दोस्तों इसमें कुछ करीब आठ नौ दस डॉक्यूमेंट है, बताऊंगा पूरा कहाँ कहाँ से बनेगा। तो बच्चे सबसे पहला डॉक्यूमेंट आपका है jeecup you jeecup admit card 2022। तो आपने जो एडमिट कार्ड बच्चे आप लोगों ने एग्जाम देने के बाद एडमिट कार्ड मिला होगा, उसको एडमिट कार्ड संभाल के रखें, एक डॉक्यूमेंट फाइल में रखें। वहीं दूसरा है रिजल्ट या रैंक कार्ड। तो आपको पता है रिजल्ट और रैंक कार्ड आपका अनाउंस हो चुका है, उसमें नॉर्मलाइज नंबर, रैंक सब कुछ शो कर रहा है। तो अपना रिजल्ट, जो रिजल्ट होता है और रैंक कार्ड, ठीक है, एक ही होता है, उसको आप निकाल के प्रिंट आउट करा के रख लो अभी से। Caste certificate, category certificate plus PH. PH माने अगर आप हैंडीकैप हैं और भरे हैं तो भर लीजिएगा। कुछ बच्चे ओबीसी हैं, कुछ बच्चे ईडब्ल्यूएस हैं, तो कुछ बोल रहे हैं सर क्या ईडब्ल्यूएस लगेगा? तो बच्चे आप लोगों के पास अगर ईडब्ल्यूएस बना के रखो, अगर आप लोगों ने फॉर्म के टाइम ईडब्ल्यूएस अप्लाई किया था तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा, यानी आपको वरीयता मिलेगी, छूट मिलेगी। तो कास्ट सर्टिफिकेट बना लो। कास्ट सर्टिफिकेट आपका सहज जन सेवा केंद्र से डायरेक्ट बन जाता है, को बहुत दूर जाने की जरूरत नहीं है। आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी निवास प्रमाण पत्र, वो भी आपका सहज जन सेवा केंद्र से बनेगा, सहज जन, जन सेवा केंद्र से। ठीक है, एक होता है आपका इनकम सर्टिफिकेट, अभी इनकम सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं, लेकिन आप चाहे तो अभी बना सकते हैं, क्योंकि आपको पता है स्कॉलरशिप जो अप्लाई करेंगे तो जरूरत है, तो एक साथ तीनों का दे दीजिए ताकि जल्दी से जल्दी बन के आ जाए। <clears throat> जिन लोगों का बच्चे नहीं बना सब लोग रेडी करा देना। आईडी में आप आधार कार्ड यूज कर सकते हैं, नॉर्मली आप आधार कार्ड यूज करें क्योंकि फॉर्म फिल करते हैं आधार कार्ड यूज हुआ होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए आधार कार्ड उस केस में नहीं है तो आप कोई दूसरा भी आईडी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका डॉक्यूमेंट टेंथ का रिजल्ट। अगर टेंथ का रिजल्ट आपने अप्लाई किया तो बच्चे ओरिजिनल और फोटोकॉपी, जितना मैं बता रहा हूँ सभी का ओरिजिनल और फोटोकॉपी सभी चाहिए, क्योंकि हालाँकि जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ले आएंगे आपका ओरिजिनल और दो दो फोटोकॉपी जीरोक्स रहेगा, तो आपका जो जीरोक्स होगा सब वो कॉलेज वाले रख लेंगे, ठीक है, लेकिन जो ओरिजिनल आपको लौटा दिया जाएगा, केवल टीसी आपका ओरिजिनल रखा जाएगा, अब वो अपने कॉलेज में जमा कर लेते हैं, और <clears throat> जितने भी आपके मार्कशीट रिजल्ट हैं सब कुछ आपको वापस कर दिया, चाहे आज चाहे आए हो चाहे जाते हो, ठीक है, सब मिल जाएगा, ओरिजिनल आपको मिल जाएगा, लेकिन वेरिफिकेशन वहां पर दिखाना पड़ता है। वहीं ट्वेल्थ की रिजल्ट अगर आप लोगों ने ट्वेल्थ अप्लाई किया है तो दे सकते हैं, नहीं तो बच्चे अगर आप टेंथ भी अप्लाई किए तो भी ट्वेल्थ का दे सकते हैं, क्योंकि आपको पता है अगर नहीं देंगे तो आपको जितने साल का गैप होगा उतना गैप दिखाना पड़ेगा। अब गैप सर्टिफिकेट आपको बनाने के लिए भी कचहरी से संपर्क करना पड़ेगा, ठीक है, या किसी वकील से भी बोल देंगे तो बना देगा। नेक्स्ट का देखिए भैया फिटनेस, फिटनेस सर्टिफिकेट, ठीक है, फिटनेस सर्टिफिकेट हो गया आपका। फिटनेस सर्टिफिकेट आपका गवर्नमेंट हॉस्पिटल से बनेगा, किसी भी आपके, आपके हर डिस्ट्रिक्ट में एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल होता है, आप वहां से सरकारी अस्पताल से बना सकते हैं, प्राइवेट से मत बनवाइएगा, ठीक है, केवल गवर्नमेंट से बनवाइएगा। माइग्रेशन सर्टिफिकेट, माइग्रेशन सर्टिफिकेट बच्चे ये होता है जब आप जैसे क्या होता है, काफी बच्चे पूछ रहे हैं सर मेरा भी माइग्रेशन सर्टिफिकेट लगेगा कि नहीं, तो मैं बचा, बता देता हूँ आपको कि बच्चे कि अगर आप लोग जैसे अदर स्टेट वाले, जैसे कुछ बच्चे बिहार के भी देखे फॉर्म फिल किए हैं, मुझे मैसेज आया था कि सर मैं बिहार से हूँ क्या करूँ, तो उन लोगों के लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट बहुत जरूरी है। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट कैसे बनता है, जो आपका टीसी होता है ना उस पर आपका सिग्नेचर होता है डीआईओएस का, ठीक है। डीआईओएस अगर इंटर लेवल तक होंगे, टेंथ लेवल, तो आपको उन पे उस पर जो सिग्नेचर होगा, एक शिक्षक शिक्षा अधिकारी का सिग्नेचर होता है डीआईओएस का, आपको उसमें कुछ दौड़ने की जरूरत नहीं, जहाँ आप कॉलेज कॉलेज है जहाँ आपको टीसी मिला है वहीं पर आपके कॉलेज में क्लर्क होंगे, उनको बोल दीजिए सर हमको दूसरे स्टेट में एडमिशन लेना है, ठीक है, तो हमको उसके लिए माइग्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए, इस पर सिग्नेचर चाहिए, तो आपको करवा के डीआईओएस का दे देंगे, ठीक है। वहीं गैप सर्टिफिकेट भैया जब गैप होगा आपका, बता दिया पहले, एक साल दो साल तीन साल का जो भी हो आपको गैप सर्टिफिकेट देना ही पड़ेगा, नहीं तो अगर आप जैसे टेंथ के बाद अगर ट्वेल्थ किए तो ट्वेल्थ का मार्कशीट लगाना पड़ेगा, नहीं तो अगर नहीं लगाएंगे तो आपको गैप सर्टिफिकेट देना पड़ेगा। गैप सर्टिफिकेट बोले तो आपका नॉर्मल कोई भी वकील बना देगा, जिसको बोलते हैं एफिडेविट। यार एफिडेविट कोई भी बना देता है, वकील का थोड़ा सिग्नेचर मोहर स्टाम्प रहना, रहना चाहिए सिग्नेचर, ठीक है। अब टीसी की बात करें, टीसी बच्चे आपका लास्ट वाला जमा होगा, ठीक है। जैसे आप मान लें टेंथ से फॉर्म फिल किए लेकिन अभी ट्वेल्थ पास किए तो आप ट्वेल्थ का भी टीसी जमा कर सकते हैं। अगर ट्वेल्थ का नहीं जमा करेंगे तो आपको टेंथ का देना पड़ेगा, टेंथ का तो आपने जमा, मतलब जो आपके पास अभी अवेलेबल है करंट में <clears throat> वही आपको टीसी देनी पड़ेगी। फोटो की बात करें तो फोटो बच्चे आठ से दस रख लेना, नॉर्मली चार पाँच लगता है, लेकिन मैं आठ दस बोल रहा हूँ <clears throat> क्योंकि बच्चे फीस इसका पैसा तो बहुत ज़्यादा नहीं लगता, तो आठ नौ निकाल लो। सभी का दो दो जीरोक्स रहना चाहिए, एक एक ओरिजिनल सभी तैयार रखो। और जैसे आएगा मैं पूरा अपडेट बता दूंगा। सीट अलॉटमेंट लेटर आपको पता, जब काउंसलिंग मैं करूंगा या आप खुद करेंगे तो आपको जब सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आता है उसमें दिखाई देता है कि कौन सा कॉलेज मिला है, किस नंबर का मिला है, कौन सा है, पूरा एड्रेस पूरा मिलता है, तो उसका भी प्रिंट आउट आपको निकाल लो आके रखना है, ठीक है। तो बच्चे जितने भी डॉक्यूमेंट थे आपके ये पूरे हैं डॉक्यूमेंट, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। और चैनल पर भी विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेता है कि छोटी छोटी अपडेट सबसे पहले मिले, क्योंकि आपको पता है काउंसिल से रिलेटेड डेली अपडेट आपको वहाँ पे मिलता है। और whatsapp group जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन ज्वाइन हो जाओ, Instagram पे हमें डीएम कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो हमें, और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। मेरा WhatsApp number triple eight seven four four six four nine है। कोई भी कॉल और कोई भी फालतू मैसेज नहीं करेगा प्लीज़, क्योंकि काफ़ी वीडियो बना दिए हैं और सबसे पहले वीडियो सब देख लो। अगर आपका कन्फ्यूजन दूर नहीं होता तब हमको मैसेज करिएगा, और कॉल बिल्कुल नहीं। जो WhatsApp number triple eight seven four four six four nine मैं दे रहा हूँ, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर इसलिए मैं दे रहा हूँ क्योंकि अब काफ़ी बच्चे मुझसे काउंसलिंग करवाते हैं हर साल, तो पिछले चार साल का एक्सपीरियंस है। और अगर आप भी हमसे काउंसलिंग कराना चाहते हैं ताकि आपकी सीट पक्की हो जाए, हंड्रेड परसेंट आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस हो जाए, तो आपको सीट मिल जाएगी हंड्रेड परसेंट। कुछ बच्चे पूछते हैं यार सर पाँच दो हज़ार रैंक पे क्या मुझको एक कानपुर मिलेगा? तो बच्चे ऐसा कोई भी नहीं बता सकता कि आपको यही कॉलेज मिलेगा, लेकिन हाँ एक्सपेक्टेड रहता है कि इतने इतने कॉलेज में मिल जाएगा, तो वो हम लोगों को पता रहता है, तो हम लोग उस हिसाब से फॉर्म फिल करते हैं, ठीक है। तो आशा वीडियो पसंद आए, वीडियो पसंद लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करो, काउंसलिंग कराना तो हमें संपर्क कर सकते हो। धन्यवाद, धन्यवाद। हम ज़्यादा जानकारी के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक करें। जय हिंद।